Namaskar Doston,
ये जिंदा है, ये जिंदा है, ये जिंदा है, ये जिंदा है, जिंदा है।
स्वागत है फिर से आपका चैनल पे। और ये वीडियो AFMC का पार्ट सिक्स है, जहाँ पे हम अलग अलग टॉपिक्स पे बात करने वाले हैं। यार मतलब बस डॉक्टर ही रह गया, सिर्फ पढ़ते ही रह गया, नहीं, हर चीज़ से चाहेंगे ताकि वो आप ऐसा नहीं कि यार सिर्फ you know पढ़ाई करते रह गए, किताबी कीड़ा नहीं बनना, आपको सब चीज़ से मतलब एक्सपोज करवाया जाएगा हर एक चीज़ से, ताकि आपको पता रहे कि यार इस पढ़ाई की ज़िंदगी के बाहर भी एक ज़िंदगी है जिसको हमें जीना है, सोसाइटी को जिसको हमें फेस करना है, उसके बारे में कुछ जानना ज़रूरी होता है। Now let's talk of career prospective. यार कैरियर क्या होता है, ठीक है। तो AFMC Armed Forces Medical College से पास करने के बाद आप AFMS यानी आर्म्ड फोर्सेस मेडिकल सर्विसेज में रिक्रूट होते हो। What are the Armed Forces Medical Services? There are three Armed Forces Medical Services: Indian Army, Indian Navy, Indian Air Force. इन तीनों uh, के अंदर या आप इन तीनों में से किसी में भी जा सकते हो। अब it is basically you know merit cum choice basis in which you are actually decided, ठीक है। मेरिट कम चॉइस बेसिस पे आपको भेजा जाता है। What is merit cum choice? मतलब यार आपका क्या चॉइस है और मेरिट उस हिसाब से भेजा जाता है, ठीक है। आपको किस में जाना आप, आप पे डिपेंड करता है। Fifty percent S S C, fifty percent P C, ठीक है। मतलब fifty percent S S C, fifty percent P C क्या है? Fifty percent permanent commission, fifty percent short service commission. अब वही चीज़ है मैंने पहले बता रखा, जिस तरीके से Indian Air Force, Army, Navy, अगर इन तीनों में से कभी डिस्प्यूट हो जाए तो कैसे चूज करते हैं, मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है कि यार मान लीजिए किसी दो बंदे में वो हो जाए कि यार मुझे भी एयरफोर्स में जाना है, तुझे भी जाना है, दो लोगों को जाना है, तो फिर किसको चूज करेंगे जिसकी हायर ओवरऑल वो रहेंगी, ग्रेडेशन रहेगी। उसी तरीके से यहाँ पे भी वही होता है। मान लीजिए किसी को परमानेंट कमीशन में जाना है और दो लोगों को जाना है, पर दोनों की मार्क्स टैली कर रहे हैं, तो फिर जो जिसके मार्क्स कम रहेंगे या ओवरऑल परफॉर्मेंस जिसका कम रहेगा उसको शॉर्ट सर्विस कमीशन के लिए भेजा जाएगा, ठीक है। तो ये एक merit cum merit cum choice basis पे होता है, ठीक है। नाउ एक बेसिक सैलरी कितनी होती है उसके लिए आपके सामने एक पिक्चर आ जाएगी, ठीक है। ये एक स्क्रीनशॉट लिया गया उन्हीं के you know brochure में से, जहां पे आप देख सकते हैं कि कैडेट से जब आप कमीशन होते हो वहां से लेके आगे तक कैसे कैसे सैलरी होती है और किस लेवल से वो चीज़ें इंक्रीमेंट होती है और बढ़ती कैसी हैं, ठीक है। उसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट जो होता है जब आप AFMC से पास आउट होते हो और आप रिक्रूट होते हो या फिर आप कमीशन होते हैं, वो होता है लाइफ एज एन ऑफिसर, ठीक है। तो यार ये बातें कहीं से किसी से छुपी हुई नहीं है कि you know the life of an officer is something which is great, you know. Officer actually देखो, जैसे मैं आपको इंडियन एयरफोर्स के रिस्पेक्ट में बताऊँ क्योंकि मेरे फादर इंडियन एयरफोर्स में थे, तो मेरे फादर एक एयरमैन थे। एयरमैन मतलब वो ऑफिसर नहीं थे, एयरमैन थे। तो ऑफिसर जो होती हैं उनकी अलग फैसिलिटीज़ होती हैं, एयरमैन की अलग फैसिलिटीज़ होती हैं, और काफ़ी सारे डिफरेंसेस होते हैं। बेसिक जो आपका, मैं अगर मैं बताऊँ तो जैसे रेसिडेंशियली आपको जो घर मिलते हैं वो एयरमैन के अलग होते हैं, ऑफिसर्स के अलग होते हैं। उनके जो कैंटोनमेंट होते हैं, जैसे एयरफोर्स कैंटन है उसके अंदर डिवाइड किया रहेगा, अच्छा ये ये ऑफिसर्स इनक्लेव है, ये एयरमैन इनक्लेव है। उसके अलावा जो अलग अलग पार्टीज़ वगैरह होती है, जिसको हम लोग, मुझे जहाँ तक लगता है मेस में हम लोग क्या कहते थे उसको, मैं भूल रहा हूँ, मतलब जैसे हर हर महीने होता है वो पार्टी, ठीक है, उसमें अलग अलग गेम्स वगैरह होते थे, वो भी अलग अलग होता है, ठीक है। ऑफिसर्स का अलग होगा और एयरमैन का अलग होगा, वो नीचे आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जो नीचे है इसके, यस, इसके नीचे आ जाएगा आपका, ठीक है। यहाँ पे आप नीचे देखेंगे आपको दिख जाएगा ये, क्योंकि मुझे याद नहीं आ रहा वो, पर मैं पापा को अच्छे से याद होता तो मैं उनसे पूछ के इसको नीचे मेंशन कर दूंगा, ठीक है। तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है। मैं आपको बता दूं कि, अ, मतलब देखो there is a change in life obviously, ठीक है। ऑफिसर्स हाई पोस्ट पे हैं, एयरमैन लोअर पोस्ट पे हैं, but there is you know kind of royal life, है ना, मतलब अच्छी लाइफ होती है ऑफिसर की। और, अ, मैंने ऑलरेडी बता रखा है, जैसा मैं आपको फिर से बता दूं कि मैं ये भी बताऊंगा कि अगर मैं AFMC में जाता हूं तो क्यों जाऊंगा और क्यों नहीं जाता हूं तो क्यों नहीं जाऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। तो you can just be updated. मैं बहुत जल्दी अपलोड करूंगा क्योंकि अब ऐसा कुछ बचा नहीं है, ठीक है। अब, uh, there would be normal talks itself, तो ऐसा कुछ खास, uh, ज़रूरत नहीं है कि मैं कुछ कंटेंट वगैरह डेवलप करूँ। मैं, मैंने इसके लिए ऑलरेडी काफ़ी रिसर्च कर रखा है काफ़ी सारे वीडियोस के लिए, तो it's not a big deal, ठीक है। अब, uh, जो मैंने बेसिक सैलरी बताई है उसके अलावा भी कुछ कुछ फैसिलिटीज़ दी जाती हैं, जैसे कि मिलिट्री सर्विस पे, ठीक है। ये क्या होता है? Military service pay is nothing but, uh, ये एक एडिशनल टाइप का समझ लो कि, uh, you know monetary या फाइनेंशियल सपोर्ट होता है। उसके अलावा नॉन प्रैक्टिस अलाउंसेस, एनपीए, ठीक है, ये भी आपको मिलता है। नॉन प्रैक्टिसिंग अलाउंस क्या होता है यार, देखो बेसिकली आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो तो उसके लिए, या इसको एग्जैक्टली समझने की जरूरत नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ, इसका भी एक पे होता है। उसके अलावा एक डीए होता है। डीए क्या होता है? डियरनेस अलाउंसेस, जिसको हिंदी में लोग महंगाई भत्ता कहते हैं, वो तो ये भी होता है। तो ये तीन चीज़ें एटलीस्ट आपको बेसिकली मिलती हैं। उसके अलावा और भी अलग अलग टाइप्स की होती है जो कि आपको एक्सक्लूसिवली सर्विस में जाने के बाद पता चलती है, ये तो उन्होंने खुद कहा है, ठीक है। उसके अलावा सिक्सटी डे के एनुअल लीव्स प्रोवाइड किए जाते हैं, ट्वेंटी डेज कैजुअल लीव्स प्रोवाइड किए जाते हैं, ठीक है। Twenty day, twenty days casual leaves, sixty days annual leaves, ठीक है, ये प्रोवाइड किए जाते हैं। उसके अलावा अलग अलग टाइप के, you know facilities होते हैं, जैसे एक होता है एलटीसी। एलटीसी क्या होता है? लीव ट्रैवल कंसेशन। आप जब लीव, आपको कभी छुट्टी मिली, कहीं आपको जाना है, तो अब वहाँ पे, अ, आपको कुछ जाने के खर्चा वगैरह तो आएंगे, तो उसके लिए कुछ कंसेशंस प्रोवाइड की जाती हैं। उसके अलावा फ्री मेडिकल सर्विसेज प्रोवाइड किए जाएंगे, ना सिर्फ आपको बल्कि आपकी फैमिलीज को। ऑब्वियसली जब आप डॉक्टर हो तो आपके लिए होगा, बट ये एक्सक्लूसिवली आपके लिए नहीं, किसी के लिए भी होता है। आप चाहे आप नॉर्मली आर्म फोर्सेज में घुसे हुए आप एक एयरमैन हो या ऑफिसर हो, यानी ऑफिसर या नॉन ऑफिसर किसी में भी आप हो, उससे फर्क नहीं पड़ता। अगर आप आर्म फोर्सेज में सर्व करते हो तो आपकी फैमिलीज को, आपको मतलब यूँ समझिए कि आपके बच्चों को भी, यहाँ देखिए मेरे पास भी है, मैं आपको दिखा सकता हूँ, मेरे पास वॉलेट नहीं है, मेरे वॉलेट में मैं एक कार्ड रखता हूँ, जिसको ई सी एच एस कार्ड कहते हैं, ex serviceman contributory health scheme. मैंने एक अपने, अ, व्लॉग में कवर किया था उस पार्ट को। तो ये चीज़ें प्रोवाइड की जाती हैं, तो you would be obviously happy. Then there is something called C S D. C S D is nothing but canteen stores depot, ठीक है। वहाँ पे बेसिकली काफ़ी सारी प्राइसेस को काफ़ी सब्सिडाइज्ड रेट पे या यूँ कह लीजिए काफ़ी फ्लैट डिस्काउंटेड रेट्स पे बेचा, बेचा जाता है, एंड दैट्स ऑब्वियसली लीगल। ऐसा नहीं कि कैंट कुछ गलत कर रही है। आर्म फोर्सेस, इंडियन, अ, मतलब Indian air force, army, navy, हर जगह ये चीज़ें, अ, ये कैंटीन की फैसिलिटीज सुविधा प्रोवाइड की जाती है, वहाँ पे आपको सब्सिडाइज्ड रेट पे चीज़ें दी जाती हैं, उसको कैंसिल, अ, मतलब, अ, कैंटीन कहते हैं। And, uh, one more thing is group insurance. Group insurance जो कि ऑब्वियसली सेवेंटी फाइव लैक्स का होता है। ग्रुप इंश्योरेंस क्या होता है एग्जैक्टली? ग्रुप इंश्योरेंस क्या है वो काफ़ी एक, अ, मतलब थोड़ा लंबा एक्सप्लेनेटिव है, कि आपको काइंड ऑफ इंश्योरेंस दी जाती है जो कि सेवेंटी फाइव लैक्स वर्थ की होती है। तो that's also again you know good amount and good security. Guys, अगर आप परमानेंट कमीशन या शॉर्ट सर्विस कमीशन, इन दोनों में किसी में भी अगर आप चार साल बतौर कैप्टन, गुजार लेते हो। और आपने देखा होगा वो जो मैंने पेमेंट वाला दिखा था उसमें अगर आपने चार साल कैप्टन के फॉर्म पे बताया तो आपको चार साल में you can be promoted to major, major के पोस्ट पे आप प्रमोट हो सकते हो। अगर आपने ये कर लिया then you can be eligible for PG और डीएनबी, ठीक है, पीजी और DNB. What is PG? PG is post graduation, we all know, after MBBS we go for it. और even DNB, DNB is called diplomate national board, ठीक है, आप उसके लिए एप्लीकेबल हो जाते हो, ठीक है, जो कि DNB is nothing but equal to MD और एमएस, जो भी हम लोग होता है उसी के बराबर है डीएनबी को कहा जाता है, ठीक है। तो ये आप उसके लिए एलिजिबल होता है, लेकिन जब तक आपने ये चार साल कैप्टन के फॉर्म में नहीं किया तब तक आप पीजी के एग्जाम के लिए एलिजिबल ही नहीं हो, यानी आप लिख ही नहीं सकते पीजी अगर आपने कर भी लिया तो, ठीक है। तो ये एक थोड़ा आप यूँ कह लीजिए लॉस जैसा होता है। पर एक और फायदेमंद चीज़ ये है कि जब आपने ये पीजी का आपने सोचा आपको लिखना है, तो आपने जब कैप्टन के लिए चार साल के लिए आपने कर दिया, आपने जैसे एक सिंपल सिचुएशन बताता हूँ, मान लिया आपने कैप्टन में चार साल का काम कर लिया, अब आपने पीजी लिखा, आप पीजी क्रैक नहीं कर पाए, तो अब क्या, अब आप एमबीबीएस में रहोगे? नहीं, यहाँ आर्म फोर्सेस काफ़ी बढ़िया छूट देती है या डिस्काउंट जैसा देती है, आप दो से तीन साल बैठ के सिर्फ प्रिपेयर कर सकते हो and you would be fully on payment. ये पेमेंट, ये चीज़ फुल पेमेंट पे होती है, कुछ भी पेमेंट में रिडक्शन वगैरह कुछ नहीं होता, हंड्रेड परसेंट पेमेंट आपको दी जाएगी, बट आप बैठ के प्रिपेयर कर सकते हो। या फिर आपको कहीं और जाना है you know preparation वगैरह के लिए, आप किसी फॉरेन कंट्री में सर्व करना चाहते हो, आप हर जगह चीज़ कर सकते हो। दो से तीन साल तक आपको फ्री में लीव दिया जाता है and you would be fully paid, ऐसा नहीं कि आपके पेमेंट में कैसे भी कंसेशन हो। तो that is one of the greatest features I heard of, you know, आपको प्रिपरेशन के लिए चीज़ें दी जा रही हैं। उसके अलावा AFMS is you know the college is actually great because there are four hundred PG seats and almost hundred percent students get promoted to the PG. तो one of the biggest achievements है इनकी। उसके अलावा फोर्टी सुपर स्पेशलाइजेशन की सीट होती हैं और ये हर साल है। Obviously every year 400 PG seats are available and 40 super specialization seats are available. तो यार काफ़ी एक इंपॉर्टेंट नंबर ऑफ सीट्स हो गए हैं जो कि मतलब आप देख सकते हो यार। और you know ये चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है, एमबीबीएस करने के बाद कोई नहीं रुकता, नॉर्मली इनको पीजी एसएस ये सब करना ही होता है। तो आप देख रहे हैं इसके लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज ये प्रोवाइड कर रहा है आपको आर्म्ड फोर्सेस मेडिकल सर्विसेज, ठीक है। Now the last part is service liabilities and medical examination. तो गाइस um, मैं आपको सीधी बात बता दूं कि जो Service Liability है और मेडिकल एग्जामिनेशन है, मेडिकल एग्जामिनेशन का जो पार्ट है मैंने बहुत डिटेल्ड वर्जन में एक वीडियो में ऑलरेडी एक्सप्लेन कर रखा है। तो अगर आप पहले से मेरी वीडियोस देखते आ रहे हो तो आपको पता होगा कि मैंने कितने डिटेलली नहीं आ, मतलब उसको डिस्कस कर रखा है। अगर नहीं तो वो आई वीडियो पे फिर आ गया होगा, आई बटन पे आप उसको क्लिक कीजिए, देख लीजिए इस वीडियो को, आपको बता देंगे वो लोग, ठीक है। उसके अलावा अगर कैंसिलेशन होता है आपके एडमिशन का, in any case there some cancellation, क्यों होगा कैंसिलेशन? अगर किसी भी तरीके की फ्रॉड आपने करने की कोशिश की है ना, what kind of fraud, यार आपने डॉक्यूमेंट गलत दिखा दिया, आपको कोई डिसीज थी, आपने उस डिसीज को कुछ टाइम के लिए सप्रेस करवा लिया किसी भी टाइप के ड्रग्स वगैरह किसी भी तरीके से, कुछ भी चीटिंग या कुछ भी जो आपको कहा गया था करने के लिए आपने वो किया जो कि एक्सेप्टेबल नहीं हो सकता या जो चीटिंग जैसे फॉर्म में आ सकता है, उस केस में आपके एडमिशन को कैंसिल किया जा सकता है, ठीक है। उसके अलावा डॉक्यूमेंट डिपोजिशन, अगर मान लिया आपको डॉक्यूमेंट लेके जाना है तो आप कैसे लेके आओगे? मैं आपको एक बहुत सिंपल बात बता दूं, डॉक्यूमेंट को कभी भी आपको AFMC को मेल नहीं करना है। कुछ भी किसी भी टाइप का आपको डॉक्यूमेंट लेके जाना है, आप अपने साथ लेके जाओगे। अपने AFMC के लिए अप्लाई कर दिया, आपको बुलाया गया ना, जब आप जा रहे हो उसी टाइम अपने सारे डॉक्यूमेंट्स लेके जाओ, आपको अलग से कुछ भी मांगेंगे नहीं। मेल के थ्रू कभी भी, या मेल, ईमेल, इलेक्ट्रॉनिक मेल्स, किसी भी तरीके से आप उसको मत सेंड करना, वो अलाउड नहीं है और वो मांगते ही नहीं उस तरीके से।
तो ऐसा नहीं करना आपको। उसके अलावा अगर Service Liability की बात करें तो मैंने ऑलरेडी बता रखा है कि शॉर्ट सर्विस कमीशन सेवन ईयर्स के लिए आपको काम करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप पीजी वगैरह के लिए जा सकते हो, या फिर अगर आप परमानेंट कमीशन में हो तो ऑब्वियसली रिटायरमेंट तक आप सर्विस दे सकते हो। एंड अबाउट मेडिकल एग्जामिनेशन मैंने ऑलरेडी बता रखा है, आप देख लीजिएगा उस वीडियो को, आपको बहुत डिटेली पता चलेगा कि किस तरीके से मेडिकल एग्जामिनेशन होते हैं। अब लास्ट पार्ट अगर हम बात करें इस वीडियो की, Correspondence, Correspondence यानी कौन सी कौन सी चीज़ें लेके जानी है, तो उसके लिए मैंने ऑलरेडी डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड में एक वीडियो में डाल रखा है, तो आप उसमें देख सकते हैं। मैंने फिर, फिर आपको याद दिला दूं कि किसी भी चीज़ को आपको by post, by mail, by email किसी भी तरीके से आपको नहीं भेजना है, ठीक है। आ, वो आप अपने साथ ही लेके जाओगे और एग्जैक्टली किस तरीके से आप उनसे करस्पॉन्ड कर सकते हो, ठीक है। आप उनके करस्पॉन्डेंट्स कौन कौन है, ठीक है, Correspondence समझते हो ना, करस्पॉन्ड कर रहे हो तो उनके करस्पॉन्डेंट्स कौन कौन है, कोई आपसे सर्विस कैसे सकते हैं। जैसे इंस्टाग्राम पे एक आ, मतलब यूज़र हैं, उन्होंने कई बार मुझसे मैसेज किया था, मुझसे मैसेज करके पूछती थी कि यार जो मैथ्स की सर्विसेज होती हैं, मैथ्स है ना, बिना मैथ्स के आप जा नहीं सकते, टेंथ में आपको मैथ्स रखना पड़ेगा, तो किस तरह की मैथ्स रखनी चाहिए, बेसिक्स मैथ्स या स्टैंडर्ड मैथ्स या फिर बेसिक मैथ्स। तो मैंने कहा यार मुझे आइडिया नहीं है, बट मैंने ईमेल किया है AFMC को, मुझे कोई रिप्लाई नहीं आया, ठीक है। तो मैंने कैसे ईमेल किया था उसी के लिए मैं आपके सामने क्या पेज डाल रहा हूँ, अब उसमें देखिए, उस पेज के अंदर सारे इनके करस्पॉन्डेंट्स हैं, फ़ोन नंबर दिया हुआ है, ईमेल दिया हुआ है, आप सारे अपने क्वेरीज वहाँ पे क्लियर कर सकते हैं। आपने पढ़ा होगा इनिशियली ने फर्स्ट पॉइंट में लिखा कि किसी भी बेतुके सवाल के लिए कॉल मत कीजिएगा, पता नहीं किस टाइप का वार्निंग है, but this is the warning, आप समझ सकते हैं, थोड़े बिजी रहते हैं वो लोग, ठीक है। तो this was the last part of this video AFMC का। अगर मैंने मैं नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्दी लाने वाला हूँ जिसमें आपको बता दूंगा कि मैं अगर AFMC में जाता हूँ तो क्यों जाऊँगा और अगर नहीं जाता तो क्यों नहीं जाऊँगा। तो you know that be a great video. Apart from that there are many videos which are in in line itself. बहुत जल्दी जल्दी मैं अपलोड करूँगा क्योंकि अब काफ़ी फ्री टाइम है और मैंने काफ़ी you know दृढ़ निश्चय कर लिया कि यार अब अब से रेगुलर रहना है, टाइम वेस्ट वगैरह नहीं करना। तो अब आलस का कोई जगह नहीं, तो काम करेंगे। वैसे भी दो तीन दिन के अंदर अब काउंसलिंग शुरू होने ही वाली है, आपको पता ना हो तो मैं आपको याद दिला दूँ कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया है, honourable supreme court of India, उन्होंने अभी एक डिसीजन रिलीज कर दिया है और उन्होंने उसको मतलब जो रिजर्वेशन था एट लैक्स वाला, उस पॉलिसी को उन्होंने चेंज नहीं किया है। तो अब एट लैक्स का रिजर्वेशन एटलीस्ट इस साल तक तो है, ई डब्ल्यू एस वाला क्राइटेरिया जो है वो अभी तक है। तो अब ये बहुत जल्दी दो से तीन दिन में पीजी की काउंसलिंग शुरू कर देंगे, तो आप लोग रेडी रह सकते हैं उसके लिए। And in few days you will see that the whole thing, you know, counselling and everything can be started. तो I am sorry, आप रेडी हो जाइए, बहुत जल्दी कॉलेज वगैरह में आपको एडमिशन लेना है। And probably by this February और something we are gonna start a new life in college. जो न्यू एडमिशंस ले रहे हैं और जो नहीं ले रहे हैं, आपको all the best for your studies. फोड़ देना है ना इस बार, आपको AFMC में जाना है, AFMC में जाओ, एम्स दिल्ली फोड़ो, जो फोड़ना फोड़ो यार, आपका आपके ऊपर है, ठीक है। तो will meet you in the next video, till that have a great day. और आप सभी को एक बार फिर से न्यू ईयर की हार्दिक शुभकामनाएं। जो न्यू ईयर अभी मनाते हैं, कुछ लोग न्यू ईयर गुड़ी पड़वा में मनाते हैं, तो उनको मैं गुड़ी पड़वा में विश जरूर करूंगा। तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो में जुड़ने के लिए। आप सभी का जय हिंद, जय श्री राम।